हाई गाईस असलाम अलेकुम नस्रीन किचन में आप सबका स्वागत है आज की रेसिपे है चिकन कबाब चिकन कबाब बनाने के लिए थोड़ा हल्दी पोडर नम्मक स्वाद अनिसार नम्मक जिंजर गार्लिक पेस्ट और एक अंडा और एक निम्मू का रस और दही थोड़ी और कबाब पोडर अच्छे से मिक्स कर लेना चाहिए से मिक्स करने के बाद थोड़ा कान फ्लोर दालना चाहिए दालने के बाद अच्छे से मिक्स करना चाहिए निक्स करने के बाद 10 मिनिट मैरिनेट के लिए रख दो तेल को अच्छे से गरम होने के बाद चिकन को तेल में बिना चिपके कड़ाई में एक केक कड़ाई में एक केक करके डाल दो चिकन को अच्छे से रोश करने के लिए छोड़ दो रोश्ट होने के बाद थोड़ा कर्या पत्ता डाल रही हों कि इसका फ्लेवर अच्छे से खुलेगा उसके बाद ready to serve अगर मेरा कुकिंग आपको पसंद आया तो लैक्स किजिए कमेंट्स और शेर करना मत भूलिए और सब्सक्राइब किजिए